बॉलिवुड आक्टर्स श्रधा कपूर की सिल्म साहो और छिचोरे लोगों को खुब पसंदा रही है दोनों ही फिल्मों ने बॉक्स ओफिस पर 100 करोड का अंख्रा पार कर लिया है इतना ही नहीं साहो ने तो वर्ल्ड वाइड लगभग 500 करोड रुपे का कारुबार किया वही अब सुन्ने में आ रहा है कि श्रधा ने रमायन के लिए अजे और अनबीर कपूर की बेस्ती कर डाली है दरसल हाली में खबरे आई थी कि श्रधा अजे देवगण और रनबीर की अनटाइटल फिल्म में नज़राने वाली थी जिसे लवरंजन डारेक्ट करने वाले हैं लेकिन अब सुन्ने में आ रहा है कि डारेक्टर लवरंजन की फिल्म से श्रधा कपूर ने वौक आउट कर दिया है इसमें उन्हें दिपिका पादुकोन को रिप्लेस कर ये रोल मिला था मीडिया डिपोर्ट की माने तो श्रधा कपूर लवरंजन के प्रजेक्ट से इस दिया लग हुई है क्यूंकि उन्हें डारेक्टर नितेश दिवारी ने फिल्म रमायन के लिए अप्रोच किया था और वो इस फिल्म में काम करने के लिए एक्साइटिड भी है कहा जा रहा है कि दोनों फिल्मों की श्यूटिंग के लिए डेट्स नहीं मिल पा रही थी इसके अलावा भी श्रधा कपूर के पास और फिल्मों के ओफर्ज हैं इन सभी की श्यूटिंग नितेश की फिल्म के शुरू होने से पहले एक खतम हो जाएगी इसलिए उन्होंने अजिदेवकन की फिल्म को रिजेक्ट कर दिया बता दें कि नितेश तिवारी की फिल्म रमायन में श्रधा सीता के रोल में नजर आएंगी वही राम के रोल के लिए रितिक को अप्रोच किया गया है इसके लावर रावन के रोल के लिए प्रभास को कास्ट किया जा सकता है खबरों की माने तो फिल्म का बजर 600 करोड रुपे है बात करें श्रधा की आने वाली फिल्मों की तो अगले सार की शिर्वात में उनकी फिल्म स्ट्रीट दांसर 3 और बावी 3 रिलीज होने वाली है वल देखने वाली बात तो भी यह होगी कि श्रधा के मना करने के बाद लव रंजन की फिल्म में अजे और अन्बीर के साथ कौन से आक्टर्स को कास्ट किया जाता है वैसे आपको क्या लगता है श्रधा ने अजे के ओफर को रिजेक्ट करके ठीक की आया नहीं हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं प्रधा करके जाएं झाल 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 झाल